Namskar dosto, swagat hai apka hamare channel में। मेरा नाम है Rishi और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं elabharthi e-kyc के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पहले elabharthi का जो है e-kyc होता था, लेकिन बीच में जो है इसे बंद कर दिया गया था। लेकिन अभी दोस्तों फिर से जो है e-kyc शुरू कर दिया गया है। यानी कि जितने भी लाभार्थी हैं जो डिसेबिलिटी पेंशन यानी कि वृद्धाजन पेंशन, viklang pension या फिर विधवा पेंशन, कुछ भी पेंशन लेते हैं तो यहाँ पे उनको जो है e-kyc करवाना बहुत ही ज़रूरी है। अगर वो e-kyc नहीं करवाते हैं तो उनका जो है अगला नेक्स्ट जो यहाँ पे आने वाला किस्त है वो उनको नहीं मिलने वाला है। तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि यहाँ पे बिहार सरकार ने एक लिस्ट जारी किया है वैसे लोगों का जिनका कि यहाँ पे e-kyc बाकी है या किसी कारण से उनका e-kyc अगले बार नहीं हो पाया था, तो उनको जो है यहाँ पे जल्दी से जल्दी e-kyc करने के लिए बोला गया है। तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि किस प्रकार से आप जो है वो लिस्ट चेक कीजिएगा, साथ में यहाँ पे आपको बताने वाले हैं कि किस प्रकार से आपको जो है यहाँ पे अपना e-kyc complete करना है। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो नीचे रेड कलर के subscribe बटन को दबाकर हमारे चैनल को subscribe कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को और जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। अगर आप किसी भी प्रकार का यहाँ पे पेंशन लेते हैं, चाहे वो viklang pension हो, वृद्धा पेंशन हो, चाहे वो किसी भी प्रकार का जो है विधवा पेंशन हो, अगर आपका कोई परिवार लेता है या कोई भी यहाँ पे लेते हैं तो उनको जो है e-kyc अभी करवाना जरूरी है। दोस्तों यहाँ पे बिहार सरकार के द्वारा एक लिस्ट जारी किया गया वैसे elabharthi का जिनका e-kyc बाकी था या फिर किसी कारणवश नहीं हो पाया था, तो उनको जो है फिर से e-kyc करने के लिए बोला गया है। तो इस लिस्ट को आपको किस प्रकार से चेक करना है और किस प्रकार से आपको e-kyc करना है हम आपको बताते हैं। e-kyc करने के लिए सबसे पहले आपको जो है लिस्ट चेक करना है। लिस्ट चेक करने के लिए आपको सबसे पहले इस वेबसाइट पे आना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके आप जो है डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ सकते हैं, या फिर जो है आप Y T Rishi dot Y T Rishi जैसे ही आप वहां पे टाइप कीजिएगा गूगल में आपको जो है वेबसाइट मिल जाएगा। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे elabharthi kyc online 2020 यहाँ पे लिखा गया है, या फिर आपको जो है नीचे आना है, यहाँ पे आप जो लेटेस्ट अपडेट में देख सकते हैं elabharthi ई के जो है elabharthi kyc online, आपको जो है यहाँ पे क्लिक करना है। आप दोस्तों दोनों में से कहीं भी क्लिक कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। वहां पे क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आपका ओपन होकर आएगा। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको जानकारी दिया गया कि क्यों यहाँ पे जो e-kyc चालू किया गया और किस प्रकार से जो है यहाँ e-kyc होने वाला है। e-kyc के लिए आपको क्या क्या जरूरी डॉक्यूमेंट है, तो यहाँ पे जो है आपका आधार कार्ड होना चाहिए, यहाँ पे बैंक पासबुक होना चाहिए, साथ में आपको बायोमेट्रिक लगाना है वैसे पर्सन का जिनका e-kyc करना है वो उन पर, उनको जो है वहाँ पे मौजूद होना जरूरी है, क्योंकि वहाँ पे जो है आपको फिंगरप्रिंट लगाना होता है तभी आपका जो है e-kyc complete होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों, आपको e-kyc complete करने के लिए सबसे पहले आपको अपना जो है लिस्ट चेक करना होगा कि लिस्ट में आपका नाम है या नहीं है, आपका e-kyc complete है या फिर नहीं है। तो सबसे पहले लिस्ट चेक करने के लिए आपको जो है नेम लिस्ट पे यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे आपको क्लिक here पे क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद आपको जो है यहाँ पे एक वेबसाइट ओपन होगा। इस वेबसाइट पे आपको डायरेक्ट जो है यहाँ पे आपका लिस्ट ओपन होकर चला आएगा। तो सबसे पहले आपको जो अपना स्कीम सेलेक्ट करना है कि आप कौन से स्कीम का जो है यहाँ पे लाभ ले रहे हैं। यहाँ पे डिसेबिलिटी यानी कि आप जो है यहाँ पे ले रहे हैं जो viklang pension है, या फिर आप गांधी डिसेबिलिटी पर्सन ले रहे हैं, Indira Gandhi old age pension ले रहे हैं, इंदिरा गांधी विडो पेंशन ले रहे हैं, यानी कि यहाँ पे जो है वृद्धा पेंशन यहाँ पे जो आपका होता है। अपने ब्लॉक से करवाए तो दोस्तों आपको जो है यहाँ पे ब्लॉक सेलेक्ट करना है। तो मैंने जो है CSC यहाँ पे सेलेक्ट कर दिया। अब यहाँ पे डेट को आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे शो पे आपको जो है क्लिक करना है। जैसे ही आप शो पे क्लिक करते हैं तो आपको जो है यहाँ पे आपके डिस्ट्रिक्ट का नाम ओपन होकर चला आएगा। जैसे कि अभी आपका जो है ये लोड हो रहा है वेबसाइट में आपको ओपन होने के बाद दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आपको जो है सारा डिस्ट्रिक्ट ओपन होकर चला है। आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है दोस्तों वहाँ पे आपको जाकर क्लिक करना है। तो मैं जो है अपने डिस्ट्रिक्ट पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे जैसे मैंने अपने डिस्ट्रिक्ट पे क्लिक किया तो यहाँ पे दोस्तों हमें जो है पूरा लिस्ट खुल के चला आएगा एक ब्लॉक का, यानी कि हमारा ब्लॉक कौन सा पड़ता है वो हमें सिलेक्ट करना है। तो मैं जो यहाँ पे अपना ब्लॉक सेलेक्ट कर लेता हूँ। ब्लॉक सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है हमारा जो जो है फिर से लिस्ट ओपन होगा। अब हमें जो है अपना पंचायत सेलेक्ट करना है कि हम हमारा जो है पंचायत वो कौन सा पड़ता है। तो मैं जो है यहाँ पे अपना पंचायत सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने जो यहाँ पे पंचायत सेलेक्ट कर लिया। पंचायत सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे अब लिस्ट ओपन होकर आएगा। जितने भी लाभार्थी हमारे पंचायत में होंगे उन सभी का लिस्ट यहाँ पे ओपन होकर चला आएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे U I D U I D status यानी कि यहाँ पे आधार स्टेटस बता रहा है। तो यहाँ पे ऑथेंटिकेटेड ऑथेंटिकेटेड यानी इन सभी का जो है यहाँ पे आधार स्टेटस ऑथेंटिकेटेड दिखा रहा है, यानी इनमें से किसी का भी जो है यहाँ पे रिजेक्टेड लिस्ट में नाम नहीं है, किसी का भी यहाँ पे अभी जो है आ, बाकी नहीं है। यहाँ पे e-kyc सभी का e-kyc जो है हो चुका है। तो मैं आपको किसी दूसरे का दिखा देता हूँ जिनका कि यहाँ पे e-kyc नहीं हुआ है, तो उनका e-kyc किस प्रकार से होगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने यहाँ पे ओपन किया तो यहाँ पे सभी का ऑथेंटिकेटेड दिखा, लेकिन इनका जो है अनऑथेंटिकेटेड दिखा रहा है। ये जो दो नंबर में यहाँ पे है इनका जो है डेट ऑफ बर्थ 2001 है और यहाँ पे जो इनका अनऑथेंटिकेटेड दिखा रहा है। तो यहाँ पे इनका जो है ऑथेंटिकेटेड किस प्रकार से करेंगे हम केवाईसी, अब उसके बारे में आपको हम जानकारी देते हैं। दोस्तों फिर से आपको उसी पोस्ट पे आना है, यानी वाई टी सी पे आपको जो यहाँ पे आना है इसी वेबसाइट पे, और आपको जो है फिर से नीचे आना है जहाँ पे यहाँ पे आपने देखा था नेम लिस्ट का यहाँ पे आपने क्लिक किया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं online e K Y C link one, तो आपको जो यहाँ पे क्लिक करना है। अब दोस्तों आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि अगर आप e-kyc करना चाहते हैं तो आपके पास CSC आईडी होना जरूरी है, या फिर आपके पास CSC ऑपरेटर आईडी होना जरूरी है। अगर आपके पास CSC आईडी या फिर CSC ऑपरेटर आईडी नहीं है तो आप e-kyc नहीं कर सकते हैं। तो ये दोनों में से कोई चीज़ आपके पास होना जरूरी है। तो हमारे पास जो यहाँ पे CSC आईडी है तो यहाँ पे login with CSC digital seva connect में क्लिक करता हूँ तो हमारा जो है CSC आईडी यहाँ पे पूछा जाएगा। मैंने यहाँ पे CSC से कनेक्ट किया दोस्तों, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अब हमें पूछा जा रहा है कि सर्च करने के लिए हम किस चीज़ से सर्च करना चाहते हैं। तो अकाउंट नंबर से सर्च कर सकते हैं, आधार नंबर से सर्च कर सकते हैं, बेनिफिशरी आईडी से सर्च कर सकते हैं। दोस्तों मैं यहाँ पे जो है बेनिफिशरी आईडी से सर्च करने वाला हूँ, आप जो जिससे भी आप चाहें आप सर्च कर सकते हैं। तो इनका जो है बेनिफिशरी आईडी ये है दोस्तों, तो मैं जो है यहाँ पे बेनिफिशरी आईडी इनका जो है कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं जो है यहाँ पे ऑथेंटिकेशन पे जाता हूँ, यहाँ पे मैंने पेस्ट किया और सर्च पे मैं क्लिक करता हूँ। इनका देखिए दोस्तों दिखा रहा है कि डेमोग्राफिक ऑथेंटिकेशन फाइल, यानी कि इनका ऑथेंटिकेशन किए थे लेकिन यहाँ पे फेल हो गया था, उसके कारण जो इनको फिर से ऑथेंटिकेशन करना होगा। तो यहाँ पे करने के लिए आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे इनका नाम जो भी है, बैंक अकाउंट, आधार नंबर, सारा चीज़ यहाँ पे दिख रहा है, मोबाइल नंबर सब कुछ यहाँ पे दिख रहा है। दिखने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे use authentication link service first from authentication, तो यहाँ पे जो है डेमोग्राफिक ऑथेंटिकेशन पे आपको जो है क्लिक करना है। लेकिन दोस्तों आपको तभी क्लिक करना है तभी यहाँ पे ऑथेंटिकेशन होगा। यहाँ पे आपके पास फिंगरप्रिंट लगा होना चाहिए, साथ में यहाँ पे जो वो पर्सन है जिनका आप ऑथेंटिकेशन कर रहे हैं, जिनका आप e-kyc कर रहे हैं, वो भी यहाँ पे होने चाहिए, क्योंकि उनका जो है फिंगर यहाँ पे लगेगा तभी आपका जो है यहाँ पे e-kyc कंप्लीट होगा। तो इस प्रकार से आपको दोस्तों यहाँ पे अपना e-kyc कंप्लीट करना है। e-kyc कंप्लीट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सक्सेसफुल का मैसेज आ जाएगा। अगर आपका फिर से ऑथेंटिकेशन फेल का आता है तो एक दो बार ट्राई जरूर कर लीजिए, नहीं तो आपका जो है यहाँ पे ऑथेंटिकेशन नहीं हो पाएगा। जब तक आपका सक्सेसफुल यहाँ पे दिखाई नहीं देता है तब तक आपका e-kyc कंप्लीट नहीं हुआ है, इस बात का आपको जो है ध्यान रखना है। तो इस प्रकार से आपको जो है यहाँ पे elabharthi का e-kyc कंप्लीट करना। दोस्तों मैंने आपको पूरा जानकारी दे दिया कि किस प्रकार से आपको जो है elabharthi यानी कि किसी भी प्रकार का पेंशन धारियों को आपका जो है e-kyc कंप्लीट करना है और किस प्रकार से आपको जो है यहाँ पे लिस्ट चेक करना है कि कौन कौन से लोगों का जो है अभी तक e-kyc कंप्लीट नहीं हुआ है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।